नमस्कर मित्रो नजदिक होली आ रहे हैं और आप लोगों को होली के बारे में बहुत सारे बहुत सारे चैनल में हमारे चैनल में भी इसके टूटके मिल जाएंगे लेकिन होली की राख की जो फायदा बताऊंगा साइद अभी तक कि किसी भी चैनल में या फिर किसी भी प्रका के लोगों ने जानकरी नहीं दिया होली जो राख होता न मित रिष्ट के अंदर में बहुत ज्यादा अलोकी दिब्या एवं चमतकारी गुण पाय जाता है तो आज मैं आप लोगों को होली जो राख है इसके दस फायदे बताऊंगा इस प्रकार के जानकरी अमुल्य होते हैं अगर बिड़ो को आधे बीच में दक करके मिस करते थे इसमें आपको इनुक्षान होने वाले हैं अदुकुचिरे ग्यान अधूरा ग्यान हमेशा खतानाक शावीत होते हैं जो भी आप जानकरी लेते हैं पूरी तरीके से विस्तार से देखा करें सुरूस लेकर के आखरी तक कि दिखा करें तब वह समझ में आते हैं इसकी जो दस फायदे बताऊंगा किसी पेन कॉपी में नोट करके रख ले ये फिर गाण बांद करके रख ले ये जानकरी आपको आगे चल करके काम आएंगे आपको धनवान बनाने में आपकी बहु कारें करेंगे तो पहला है बीमारी दूर करने के लिए आप इसका परो कर सकते हैं जो होली की राख होते हैं अगर आप लंबे समय से बीमार तो होली की राख पूरी तरीके से इसके राख से इसनांद करें यानि कि पूरी तरीके से अपने सरीर में लगाए तो ये बीमारी को दो से तीन बार लगाने के ठीही कर देते हैं तंत्रा बाधाओं से आपको निजात पाने में काफी मदद करेंगे अगर तंत्रा बाधाओं तो होली की जो राख होते हैं इसके इसनान करने से इसनान करने से पूरे सरीर में लगाने से तंत्रा बाधाओं को शमापतक कर देते हैं सरीर जल्दा नीरोग हो वेपार व्रिद्दी करने के लिए जहां पर आपका वैपारी स्थान वहां पे छीटा मानने से वेपार में तेजी से व्रिद्दी होता किष्णि बंधन कर दे हो तो बंधन को भी खोलने का कम नित्य सोते समय मस्तक पर इसके थोड़ से राग जरूर लगाना चाहिए अगर आपको बूरे स्वपन आतें तो होली की राग जो है तक्ये की नीचे रख करके सोने से बूरे जो स्वपन होता है या ना बंद हो जाते हैं और इसके अंतिन यानि की दसवा फैदा बताने की परयास करूंगा तोने जादू उपरी हवा से बचने के लिए भी इसको करें यह तोने जादू उपी हवस से हमें सापकी बचाओ करेंगे तो आसा करता हूं होली किरा की जो दस चमतकारी पर्योग बताएं फाइदा बताया हूं यह जरूर पसंद आया होगा समाच का लिया है तो इसे आगे जरूर शेयर करना ताकि बहुंसे लोगों को इसके बारे में जानकारी हो बिर्दखने के लिए धन्यवाद नमस्कार